नमस्कार किसान भाइयों, अलवर मंडी भाव चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हो गई है 10 दिसंबर 2021 और इंदौर मंडी में क्या आवक देखने को मिली है और कल का क्या भाव देखने को मिला था आलू और प्याज का, तो कंप्लीट वीडियो में जानकारी बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो बात करें अगर इंदौर मंडी की आज की आवक की, तो आज जो गरबा पुरानी प्याज है वो लगभग 45 से पचास हज़ार कट्टे देखने को मिल रहे हैं और नई प्याज भी 15 से बीस हज़ार कट्टे देखने को मिल रहे हैं अभी, और आवक थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है। बाकी अगर नई लाल प्याज की बात करें तो नई लाल प्याज है वो एक हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से देखने को मिली है। थोड़ा सा इजाफा देखने को मिला है कल। और बात करें अगर पुराने प्याज की, तो सुपर प्याज का जो क्वालिटी का है वो एक दो लोट इक्कीस सौ रुपये बिका है और बाकी सोलह सौ से दो हज़ार रुपये के आसपास बिका है।
क्वालिटी आप देख सकते हैं, नौ सौ पैंसठ रुपये प्रति मन के हिसाब से बिका है। नौ सौ पैंसठ रुपये प्रति मन।
एवरेज जो भाव रहा है वो बारह सौ से सोलह सौ रुपये, गोल्टा क्वालिटी का बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये और गोल्टी क्वालिटी जो प्याज है वो आठ सौ रुपये से लेकर ग्यारह सौ रुपये बिका है। और छोटा छाटन माल है वो आपका दो सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है इंदौर की मंडी में। बात करें अगर आलू की, तो आलू का जो नया ज्योति आलू है सात सौ से एक हज़ार रुपये और नया चिप्स आलू चौदह सौ से लेकर दो हज़ार रुपये। पुराना जो आवक है वो छः हज़ार प्लस कट्टे देखने को मिल रहे थे। और सुपर एक्स्ट्रा जो है वो आठ सौ से नौ सौ रुपये, मोटा माल है पाँच सौ से आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल। वहीं गुल्ला आलू तीन सौ से पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से इंदौर मंडी में देखने को मिला है। तो ये था इंदौर मंडी का अभी तक का बड़ा अपडेट। आज क्या भाव खुलता है वीडियो के माध्यम से अपडेट दिया जाएगा। नमस्कार।